हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि iupac नामकरण कैसे हम करते हैं, मतलब किसी भी उपसहसंयोजक यौगिक का iupac नाम हम किस प्रकार लिखेंगे, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि बहुत ही आसानी तरीके से आपको समझ में आएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, iupac नामकरण आपके बुक में दो प्रकार से दिया गया है। एक आपसे पूछ लिया जाता है कि उपसहसंयोजक यौगिक जैसे ये सभी हैं तो इनका iupac नाम कैसे लिखा जाता है, इस प्रकार क्वेश्चन पूछा जाता है पाँच नंबर में। ठीक है, कितने नंबर में? पाँच नंबर में। और एक और iupac नामकरण है जो है हेलो एल्केन तथा हेरो एरिल, ये आपके एक चैप्टर है। उसके बाद जो एल्कोहल, फिनॉल और ईथर है, तो इन सभी चैप्टरों में से एक iupac नामकरण होता है जो कि हमने पहले करा दिया है। ठीक है, हमने कहा था कि बहुत जल्द iupac नामकरण उपसहसंयोजक यौगिक पर भी हम कराएंगे। तो आज का ये वीडियो वही है, पूरा बेसिक से चलेंगे। जिन विद्यार्थियों को कुछ भी समझ में नहीं आता वो आज के इस वीडियो में बने रहिए, उनको iupac नामकरण इजी वे में समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे हमने बहुत कुछ लिखा हुआ है, बट अभी आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए, iupac नामकरण के लिए बहुत सारे नियम है, परंतु हम नियम को ना समझकर थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, यहीं से आप समझ जाएंगे, नियम सब याद हो जाएगा। और जितना हम प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको समझ में आएगा। तो बेसिक हम बात कर लेते हैं, कुछ बेसिक है जिसको हम समझ लेते हैं। जैसे उपसहसंयोजक यौगिक में इस प्रकार दे देगा K four F E C N का होल सिक्स। सपोज that इस प्रकार आपको एक यौगिक दे दिया गया, ये उपसहसंयोजक यौगिक है। अब आपको सबसे पहले तो ये समझना होगा कि देखिए, एक ये कोष्टक है, ठीक है, ये कोष्टक आपको दिखाई दे रहा है। तो कुछ, आ, जो यौगिक, आ, जो क्या है आपके तत्व हैं वो कुछ अंदर हैं और कुछ बाहर है। तो देखिए, जो बाहर होता है उसे हम कहते हैं आयनिक मंडल। ठीक है, जो बाहर होते हैं जैसे के फोर है, ये बाहर है तो इसे आयनिक मंडल कहते हैं। और जो, अ, वो, जो ये अंदर वाले ये सभी होते हैं इसको हम टोटल को कहते हैं उपसहसंयोजक, आ, गलती लिख दी है क्या, उपसहसंयोजक होता है ना, उपसहसंयोजक परिसर। ठीक है, तो नीचे वाले को, इधर वाले को हम क्या कहते हैं, उपसहसंयोजक परिसर कहते हैं, या मंडल कह सकते हैं, या इसे समन्वय सत्ता कह सकते हैं। तो सबसे पहली बात, बेसिक बात आपने इतना समझ लिया कि इसे आयनिक मंडल, इसे उपसहसंयोजक परिसर कहते हैं। आते हैं दूसरे स्टेप पे, ये पहला आप समझ गए। दूसरा होता है सपोज that K four F E C N का होल सिक्स इस प्रकार लिखा गया है। तो देखिए इसमें याद रखेंगे जो पहला आएगा, जैसे के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स आ गया तो के फोर जो ये आया है ये इसको हम प्लस मानेंगे और जो सेकेंड में आएगा उसको हम माइनस मानेंगे। ये बात आप याद रखेंगे, इसको प्लस मानेंगे, इसको माइनस मानेंगे, ठीक है। उसी प्रकार यदि सपोज डेट आ, मतलब ए जी, जैसे मैं आपको अच्छे से समझा दूं तो जैसे यहां पर एक एग्जाम्पल है C U N H three का whole four S O four. देखिए एक और हमने एग्जाम्पल ले लिया। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें तो ये वाला कोष्टक वाला पहले आया है, ये बाद में आया है, तो हम कोष्टक वाले जो पहले आता है उसको हम प्लस मानेंगे और इसको हम माइनस मानेंगे। तो दो बात आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहली बात हमने ये बताया कि जो बाहर होता है इसे आयनिक मंडल कहते हैं, अंदर वाले को आयनिक उपसहसंयोजक परिसर कहते हैं। तो इसी प्रकार मैं इसमें कहूँ कि आयनिक परिसर, आयनिक मंडल ये हो जाएगा, उपसहसंयोजक परिसर ये, उसी प्रकार उपसहसंयोजक परिसर ये हो जाएगा और ये बाहर वह है तो आयनिक मंडल हो जाएगा। उसके बाद दूसरी बात हमने कहा कि जो अंदर होता है उसको प्लस से प्रदर्शित करते हैं और जो मतलब जो पहले आएगा उसको प्लस लिखेंगे। जैसे इसमें पहले के आया तो इसको हम प्लस मान लिए, ठीक है, इसको माइनस मान लिए। ये बेसिक बात है, इतनी बात आप समझ गए होंगे। आप समझ लेते हैं एक और बात को, ठीक है, जल्दी जल्दी मैं बता दे रहा हूं, आप समझिएगा। यहां पर जैसे एफ ई सी एन का होल सिक्स है, ये है, ठीक है, इतना हमने लिखा है कि एफ ई सी एन का होल सिक्स। अब इसको याद रखेंगे, इसको आ, इसको ये एक कोष्टक में है, छोटा सा कोष्टक में, इसे लिगेंड कहते हैं, ठीक है, इसे केंद्रीय धातु परमाणु कहते हैं, ठीक है, इसे केंद्रीय धातु परमाणु, इसे लिगेंड कहते हैं। तो अब आप इतनी बात समझ गए। तो देखिए इससे पहले ये के फोर है, ये आयनिक परिसर है, तो ध्यान से समझेंगे, सबसे पहले जो प्लस वाला होता है उसी को हम नाम लिखते हैं। अब रूल आप समझ जाइए। सबसे पहली बात हमने क्या बताया, हमने कहा था ये वाला प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। सबसे पहला रूल है कि सबसे वाला पहले जो प्लस होगा उसका नाम लिखेंगे, मतलब के फोर आ गया तो के फोर का नाम लिखेंगे, उसके बाद इन सभी का नाम लिखेंगे, ठीक है। अब वही के फोर यदि इधर होता, सपोज डेट के फोर अगर इधर होता तो पहले हम इन इनका नाम लिखते हैं, उसके बाद इसका नाम लिखते हैं। फर्स्ट रूल आप समझ गए, प्लस वाला जो आएगा उसको लिखेंगे। सेकेंड रूल में आप याद रखेंगे कि अंदर वाले में सबसे पहले हम लिगेंडों का नाम लिखते हैं, उसके बाद हम किसका नाम लिखते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु का। पहले लिगेंड, उसके बाद केंद्रीय धातु परमाणु का, ठीक है। तो ये दो बात आप समझ गए, तो इतना बहुत है, इतना आप समझ गए बहुत बात है, ठीक है। अब हम प्रैक्टिस करेंगे तो सब आपको समझ में आएगा, ठीक है।
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये बेसिक कुछ बातें थी जो हमने डिस्कस कर लिया, क्योंकि अगर बेसिक नहीं बताते हैं ना तो शायद बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको ये बेसिक बातें नहीं पता थी, आ, उसको हम एग्जाम्पल से कराते तो उनको शायद थोड़ा कम समझ में आ सकता था। इसलिए मैं नहीं चाहता कि जो भी स्टूडेंट हमारे पास समय दे रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, उनका समय बिल्कुल बेजाया ना हो। यदि समय दे रहे हैं तो वो सीख जाएं, ठीक है। तो देखिए अब हम इधर कुछ बातों को लिखे हुए हैं, इसको समझ लीजिए। ये लिगेंड हमने लिखा है, इधर नाम लिखा है, इधर ऑक्सीकरण संख्या लिखा हुआ है। देखिए मैं, मैं ये मैं कहूँगा कि आप इन सभी को याद कर लीजिएगा। देखिए ये H माइनस है, यहाँ पे माइनस में नहीं लिखूंगा तब भी आप समझ जाइएगा कि H माइनस है। तो H अगर माइनस लिखा हो तो हाइड्राइडो कहेंगे। देखिए जो भी यहाँ पे आकृति आपको दिखाई देते हैं और माइनस है, यदि ऊपर मतलब जैसे साइनाइड है तो इस ये क्या होता है, माइनस होता है, ऋणात्मक। क्लोरीन माइनस होता है ऋणात्मक, तो उसके अंत में हम क्लोराइडो कहेंगे, डो क्लोराइडो मतलब ओ का प्रयोग करेंगे। जैसे H है तो हाइड्राइडो हम कहेंगे, CN cyanide है तो साइनाइडो हम कहेंगे, क्लोरीन है तो क्लोराइडो कहेंगे, ओ का प्रयोग कर रहे हैं। देखिए C two, C two O four है तो इसको ऑक्सीलेटो कहेंगे, ऑक्सीलेटो हम कहते हैं पर ऑक्सीलेटो कहेंगे। अब देखिए एच टू ओ ये एक्वा है तो एक्वा के एक्वा का याद रखेंगे, एक्वा नाम है, एच टू ओ को एक्वा हम कहते हैं, जो जल हम कहते हैं। एन एच थ्री एमीन कहते हैं तो इसका एमीन सामान्य नाम लिखेंगे। क्यों? क्योंकि इसका उदासीन ये अणु क्या है, लिगेंड है, उदासीन लिगेंड। देख रहे हैं ये माइनस वाले थे तो इसलिए हमने ओ ओ का प्रयोग किया, ठीक है, क्लोराइडो इस प्रकार। परंतु जो उदासीन होते हैं उसका सामान्य नाम लिखते हैं, जैसे एक्वा हो गया, एमीन हो गया, नाइट्र-, नाइट्रोसाइड हो गया, ठीक है, कार्बोनाइल हो गया, तो ये हमने लिख दिया। उसके बाद फिर से देखिएगा एच थ्री ओ प्लस, तो इसका हम क्या कहेंगे, यहाँ पे याद रखेंगे कि इसमें हम ईएम मतलब जोड़ेंगे, मतलब यहाँ पे हाइड्रोनियम हम कहेंगे इसको, ठीक है। NO है नाइट्रोसिलिनियम कहेंगे, NO2 है तो इसको नाइट्रोनियम कहेंगे, ठीक है। SO4 है तो SO4 देखिए यहाँ पे माइनस है ना ऑक्सीकरण संख्या, तो इसका मतलब सल्फेटो कहेंगे, क्या कहेंगे, सल्फेटो। तो ये सब आप याद रखेंगे, इन ऑक्सीकरण संख्या को भी याद रखेंगे, क्योंकि ऑक्सीकरण संख्या अभी आपको सब समझ में आएगा कि कैसे एग्जाम्पल लगेगा। तो अब आते हैं हम एग्जाम्पल पे, चलिए हम समझते हैं ये क्या है। देखिए यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। इतना बेसिक बात हमने जितना बताया ना, इतना आप अभी तक समझ रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आते हैं तो देखिए हम कैसे नाम करते हैं। यहाँ पे लिखा गया है कोष्ठ में सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स और थ्री प्लस। अब देखिए सिक्स, देखिए हम इतनी बात जानते हैं कि एन टू है तो डाइनाइट मतलब जैसे मैं अगर समझाऊं आपको एन एच थ्री का होल टू है, ठीक है, मतलब दो एन एच थ्री है तो हम डाई एमीन कहेंगे, डाई एमीन कहते हैं ना, ये अमोनिया क्या है, एमीन है एन एच थ्री, तो हम क्या कहेंगे, डाई एमीन कहेंगे। तो दो है तो डाई कहेंगे, तीन है तो ट्राई कहेंगे, चार है तो टेट्रा कहेंगे, पांच होता तो पेंटा कहेंगे, और छह होगा तो हेक्सा कहेंगे। तो ये बात आपको याद रखना है, di tri tetra hexa penta octa, ये सब आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो अभी हमने बताया ना, छह होगा तो हम क्या कहते हैं, हेक्सा कहते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे हेक्सा, ठीक है। और ये क्या है, एन एच थ्री एमीन है तो एमीन लिख दिया, हेक्सा एमीन, ठीक है। देखिए एन एमीन क्या है, उदासीन आ, क्या है, लिगेंड है, इसलिए एमीन हमने सामान्य नाम लिखा। तो हेक्सा एमीन, सी ओ क्या है, कोबाल्ट है, तो हेक्सा एमीन फिर से कोबाल्ट लिख देंगे, ठीक है। आ, ध्यान से समझेंगे, हमने कहा था ना कि अगर अंदर वाला हो, ठीक है, जैसे एन एच थ्री है तो सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं, उसके बाद केंद्रीय धातु परमाणु का नाम लिखते हैं। तो लिगेंड मतलब हमने लिख दिया हेक्सा एमीन कोबाल्ट। और उसके बाद जब ये सब समाप्त हो तो अब इसका हम ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे, ये केंद्रीय धातु परमाणु का। तो देखिए कैसे हम निकालते हैं वो हम बता दे रहे हैं। ये कोबाल्ट है, जिसका हमें निकालना है उसको हम एक्स मानते हैं, तो कोबाल्ट को एक्स मान लिया और उसके बाद बीच में प्लस देंगे। ये एन एच थ्री है तो एन एच थ्री का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है, शून्य होता है, तो हमने शून्य लिख दिया। और कितनी संख्या है, छह है, तो छह से गुणा करा देंगे, फिर से इक्वल टू हम कर देंगे। और प्लस थ्री है तो यहाँ पे प्लस मतलब थ्री हम लिख देंगे, थ्री मतलब प्लस थ्री। तो अब देखेंगे तो एक्स इक्वल टू छः शून्य शून्य हो जाएगा, मतलब तीन आ गया, मतलब एक्स का मान तीन आ गया। इसका मतलब सी ओ कोबाल्ट का ऑक्सीकरण संख्या तीन होता है। तो जो तीन निकला ना, ये तीन को अब फिर से हम यहाँ पे लिखेंगे, कहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे, और रोमन अंक में हम तीन लिखेंगे, थ्री, और फिर से आयन लिख देंगे। समझ में आ गया हमने क्या बताया। सबसे पहले लिगेंड का नाम, केंद्रीय धातु परमाणु का नाम, जब लिखने के बाद फिर से हम केंद्रीय धातु परमाणु का ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे और उसके बाद आयन लिख देंगे। इसलिए हमने कहा था ऑक्सीकरण संख्या ये याद कर लीजिएगा। आप कहेंगे सर इतना ही नहीं, बहुत ज़्यादा याद करना होगा। तो देखिए अभी हमने साइड में एक फिगर हम फोटो लगा देंगे, देख सकते हैं आप, उसमें यही सब क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं, इन्हीं में से हम सब आपको प्रैक्टिस, ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं वही प्रैक्टिस हम करा रहे हैं, निश्चिंत रहिए, ये सब बोर्ड एग्जाम में ही पूछे गए हैं, ठीक है। तो इतना याद कर लीजिए, बहुत है।
अगला आता है, अब देखिए ध्यान से समझेंगे, दूसरा हमको दे दिया। अब इसमें कुछ अलग आपको सीखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे दो लिगेंड्स आपको दिखाई दे रहा है, एक क्लोरीन है, एक एमीन है, ठीक है। तो देखिए क्लोरीन को हम से क्लोरीन, ठीक है, तो इस प्रकार मतलब सी से स्टार्ट होता है और एमीन ए से स्टार्ट होता है, यही तो एमीन इस प्रकार स्टार्ट होता है। तो देखिए यदि दो लिगेंड्स हो तो हम अल्फाबेट ऑर्डर में जो पहले आएगा वो लिखते हैं, मतलब ए बी सी डी इस प्रकार जाता है ना, तो सबसे पहले ए आता है, उसके बाद ना सी आएगा, तो पहले ए वाले का नाम लिखेंगे, उसके बाद सी वाले का नाम लिखेंगे। तो इसी प्रकार एमीन मतलब ए से स्टार्ट होता है तो पहले एमीन का नाम लिखाएगा, उसके बाद सी का नाम मतलब क्लोरीन का नाम लिखाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। तो इसको हम क्या लिखेंगे, पांच है तो पेंटा एमीन, पेंटा एमीन, और सी क्या है, क्लोरीन है, ठीक है। तो हम क्लोराइडो, क्लोराइडो लिखेंगे। आप कहेंगे सर क्लोरीन क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्यों क्लोराइडो लिख रहे हैं? क्योंकि हम जानते हैं क्लोरीन पे होता है माइनस, ऋणात्मक लिगेंड है, और Cl जो ऋणात्मक लिगेंड होता है उसमें हम क्लोराइडो कहते हैं, तो वही हमने क्लोराइडो लिख दिया। तो हमने क्या किया, पेंटा एमीन क्लोराइडो कोबाल्ट, कोबाल्ट, और उसके बाद जब सब लिखा जाएगा तो अब हम कोबाल्ट का ही ऑक्सीकरण संख्या लिखेंगे। तो चलिए हम लिखते हैं, तो निकालेंगे तो इसको हम x मान लेंगे, x सी एल को आप ध्यान से समझेंगे, Cl क्लोरीन एक है और एक ऑक्सीकरण संख्या होता है तो माइनस वन, और क्लोरीन कितना है, एक है, तो एक हमने लिख दिया। फिर से बीच में plus N S three M क्या होता है, एन एच थ्री का जीरो होता है तो जीरो हमने लिख दिया, पांच मात्रा में है तो पांच हमने लिख दिया, और उसके बाद प्लस टू है तो हमने दो यहाँ पे लिख देते हैं। इस प्रकार निकाला जाता है। तो एक्स, और देखिए एक एकम में एक तो माइनस वन हो जाएगा, और ये शून्य हो जाएगा, इक्वल टू हम जीरो लिख देते हैं। ये माइनस वन इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा, दो एक तीन तो प्लस थ्री हो जाएगा, मतलब x का जो मान आया वो थ्री आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर से लिख देंगे थर्ड आयन, तो ये बात हमने यहाँ पे लिख दिया। तो इसी प्रकार आपको नाम लिखना है। देख रहे हैं ना, अब दो लिगेंड आ जाएगा तो सबसे पहले अल्फाबेट ऑर्डर का प्रयोग करेंगे, समझिएगा आप। तीसरा देखिए, तीसरा हमने लिख दिया है, तो अब ध्यान से समझेंगे। यहाँ पे चार है तो चार को टेट्रा कहते हैं, टेट्रा। और सी ओ, तो देखिए सी ओ को कार्बोनाइल कहते हैं, क्या नाम है, कार्बोनाइल, ठीक है। तो हम लिखेंगे कार्बोनाइल, ये सी ओ है, ठीक है, ये सी ओ है, ठीक है, ये छोटा वाला ये बड़ा वाला, इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंट होता है, कार्बोनाइल और कोबाल्ट, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे सी ओ जो है ना, ये कार्बोनाइल हम कहेंगे क्योंकि लिगेंड्स के रूप में है, और यहाँ केंद्रीय धातु परमाणु के रूप में है, इसलिए हम कोबाल्ट कह रहे हैं, ठीक है। तो ये कार्बोनाइल हम कहेंगे, तो ये हम कार्बो, इसलिए हमने नाम लिखा हुआ है कि कंफ्यूजन ना हो, नाम आप याद रख लीजिएगा, कार्बोनाइल, ठीक है। तो हमने क्या लिख दिया कि फो, टेट्रा कार्बोनाइल, ठीक है, निकिल। अब उसके बाद अब हम आयन देखेंगे तो देखिए यहाँ पर सी ओ का क्या होता है, सी ओ का मतलब एक्स, इसको एक्स मान लिया, सी ओ का क्या होता है, शून्य होता है, और चार मात्रा में है। और इधर देखिए यहाँ पे कुछ नहीं, अगर प्लस तो ऐसा कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब आगे जीरो है, ऐसे मान लेंगे। तो एक्स इक्वल टू ये जी भी जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब एक्स इक्वल टू जीरो आ गया, ठीक है। तो इसका ऑक्सीकरण संख्या क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब जीरो आयन हम लिख देंगे। क्या लिख देंगे, जीरो आयन। समझ पा रहे हैं? इसी प्रकार हम प्रैक्टिस करते हैं तो फिर से अब ध्यान से समझेंगे। यहाँ पे भी दो लिगेंड्स आ गया, एक है एन एच थ्री और फिर से सी एल है, दो लिगेंड्स हैं। तो फिर से हम देखेंगे अमोनिया, एमीन पहले आता है ए से और क्लोरीन सी से आता है, तो इसका हम लिखेंगे, तो हम लिखेंगे टे, आ, ट्राई, आ, आ, डाई ट्राई, तो हम लिखेंगे ट्राई एमीन, ट्राई एमीन, फिर से ट्राई क्लोराइडो, ट्राई क्लोराइडो, तीन क्लोराइड है तो इसलिए ट्राई क्लोराइडो, क्लोराइडो इसलिए क्योंकि लिगेंड्स है तो क्लोराइडो लिखते हैं क्योंकि ये ऋणात्मक होता है। तो ट्राई एमीन ट्राई क्लोराइडो, फिर से कोबाल्ट, कोबाल्ट, और उसके बाद आयन अब हम लिखेंगे, तो आयन के लिए हम ज्ञात कर लेते हैं। तो देखिए सी ओ को हम एक्स मानते हैं, इसका तो जीरो होता है, तीन मात्रा में है तो समझिए जीरो है इसका। अब फिर से प्लस ये क्लोरीन का माइनस वन होता है, और कितना है क्लोरीन, तीन है तो तीन हमने लिख दिया, ये जीरो। अब x equal to minus तीन equal to zero, x equal to three, तो ये थ्री आ गया x equal to. तो जब थ्री आ गया तो हम लिख देंगे थ्री थर्ड आयन। समझ पा रहे हैं? आते हैं आगे हम, अब ध्यान से समझिएगा। अब आता है यहाँ से ये क्वेश्चन, अब ये थोड़ा सा अलग हो गया। अब देखिए इससे पहले एक आ गया ये के फोर, फिर से एक कोष्टक में F C O O four का होल थ्राइस है। तो हमने आपसे कहा था ना कि जो पहले आएगा उसको हम प्लस मानेंगे और जो बाद में आएगा माइनस, और जो प्लस होता है उसको पहले लिखते हैं उसके बाद अंदर वाले का नाम, तो इसको हम लिखेंगे। तो के क्या है, पोटेशियम है, तो हम लिखेंगे पोटेशियम, ठीक है, अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पे ट्राई पोटेशियम लिखिए, तीन है तो तो देखिए ऐसा नहीं है, जो बाहर होता है ना, जैसे आयनिक जो क्या होता है, आयनिक जो मंडल होते हैं, ठीक है, आयनिक मंडल, तो उसको हम ऐसे ही लिखते हैं पोटेशियम, उसको ये नहीं देखना है कि तीन है कि चार है, तो पोटेशियम हमने लिख दिया। उसके बाद आप फिर से लिगेंड पे जाएंगे, पोटेशियम के बाद लिगेंड पर, तो C O C two, C two O four को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीले, क्या कहते हैं, सी टू ओ फोर ऑक्सीलेटो कहते हैं ना, ऑक्सीलेटो, ठीक है, तो ये हम लिख देंगे ऑक्सीलेटो, ठीक है। तो पोटेशियम ऑक्सीलेटो, सॉरी तीन मात्रा में तो ट्राई ऑक्सीलेटो कहेंगे ना, ट्राई ऑक्सीलेटो, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, पोटेशियम ट्राई ऑक्सीलेटो फेरेट, एफ क्या है, एफ ई, एफ ई माने आयरन है, तो हम आयरन लिखिए या फेरेट भी लिख सकते हैं, मैं आयरन लिख दे रहा हूं, आयरन, आयरन लिख दिया। उसके बाद अब आयन हम लिखेंगे, तो आयन हम ज्ञात कर लेते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे, तो ध्यान से समझेंगे। ये के का मतलब, के का याद रखेंगे, के का मतलब है के पर एक प्लस, मतलब इसकी ऑक्सीकरण संख्या एक होती है, तो के की ऑक्सीकरण संख्या वन हमने लिख दिया, और तीन मात्रा में है तो तीन हम लिख देंगे। उसके बाद बीच में प्लस एफ ई, केंद्रीय धातु परमाणु का ऑक्सीकरण संख्या निकालना है तो इसको एक्स मान लेंगे। फिर से इसका हम जानते हैं सी टू ओ फोर का होता है ऑक्सीकरण संख्या माइनस दो, तो माइनस दो लिख दिया और तीन मात्रा में है तो तीन हमने लिख दिया, और इक्वल टू जीरो लिख देंगे क्योंकि इस पर कुछ है नहीं। तो आप समझिए तीन प्लस एक्स और ये तीन दूना छः इक्वल टू जीरो। अब हम देखें तीन इसमें चला गया तो x equal to minus three equal to zero, x equal to minus sorry plus three हो जाएगा ना, ये इधर जाएगा तो, तो x equal to plus three हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे थर्ड आयन, ठीक है, थर्ड आयन हम लिख देंगे। मैं आशा करता हूँ आप समझ रहे होंगे, ठीक है। आते हैं आगे पे, ऐसे ही अब इसका भी हम देख लेते हैं। तो इसका हम क्या बोलेंगे, इसका हम लिखेंगे पोटेशियम। अब तो आपको ज़्यादातर समझ में भी आ रहा होगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस आप कीजिए, पॉज करके लिख लीजिए थोड़ा सा नाम इनका। उसके बाद देखिए मैं सही लिख रहा हूँ ना, ऐसे ही। तो पोटेशियम, ठीक है, उसके बाद फिर से इसका लिखेंगे तो ट्राई, फिर से ऑक्सीलेटो, ऑक्सीलेटो, फिर से इसका कोबाल्ट लिखेंगे तो कोबाल्ट, और उसके बाद थर्ड आयन, ठीक है, क्योंकि कोबाल्ट का भी हम जानते हैं, कोबाल्ट कहीं भी हम देख रहे थे कोबाल्ट का थर्ड आयन आ रहा है तो यहाँ पे भी थर्ड ही आएगा, आप चेक करके भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमने डायरेक्ट थर्ड आयन लिख दिया। सी यू, अब ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा और अलग आपका मिल गया। अब देखिए ये वाला पहले आया तो इसको प्लस मानेंगे, इसको माइनस, तो पहले हम इसको लिखेंगे, तो हम लिखेंगे आ, टेट्रा, चार है तो टेट्रा हम कहेंगे टेट्रा Tetra amine tetra amine tetra amine copper, tetra amine copper, ठीक है। और उसके बाद देखिए, उसके बाद आप चाहें तो SO4 को सल्फेट कहते हैं, तो या तो सल्फेट के बाद आयन आप लिख लें या पहले आयन ही निकाल ले उसके बाद लिख लेते हैं। तो हम आयन निकाल लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे हम आयन लिखेंगे, उसके बाद सल्फेट, ठीक है, क्योंकि SO4 को सल्फेटो कहते हैं। बट देखिए जब अंदर रहेगा ना तब हम सल्फेटो कहेंगे, यदि बाहर है तो इसका सामान्य नाम ही लिखेंगे हम सल्फेट, ठीक है। यदि यही लिगेंड्स के रूप में यहाँ पे होता है SO4 के बाद NH3, तब हम लिखते क्या सल्फेटो, क्योंकि माइनस में है तो, ठीक है, परंतु लिगेंड्स में यहाँ पे नहीं है तो हम केवल सल्फेट लिखेंगे। समझ में आ रहा है ना। और उसके बाद यहाँ पे आयन लिखेंगे तो आप समझिएगा, इसको हम एक्स मान लेते हैं, NH3, NH3 का हम जानते हैं जीरो होता है, तो इसका सपोज जीरो मान लेंगे। और इसका मान लीजिए इसका क्या होता है, इसका याद रखेंगे आप, इसका होता है माइनस टू, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे प्लस माइनस माइनस ही ना, तो minus two equal to zero, तो एक्स इक्वल टू ये दो हो जाएगा, मतलब एक्स इक्वल टू दो मतलब सेकेंड आयन, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप, ठीक है। अंतिम हमारा आता है, अब बताइए इसका आप लिख सकते हैं, बताइए आप लिख लेंगे कि नहीं, सिंपल सा है। आप क्या लिखेंगे, फिर से आप लिखेंगे कि hexa aqua iron, hexa aqua iron, फिर से आप लिखेंगे, इसका आप निकालेंगे तो थर्ड तीन ऑक्सीकरण संख्या एफ का आएगा, तो hexa aqua iron third chloride, यही आपका हो जाएगा। तो देखिए हमने इतना सारा प्रैक्टिस आपको कराया, एक एक बात पर डिस्कस किया। मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से सीखने को मिल गया होगा। इस प्रकार आप और भी प्रैक्टिस कीजिएगा, बिना प्रैक्टिस का कुछ भी नहीं होने वाला। तो आप जाइए प्रैक्टिस कीजिए। मैंने तो उतना स्क्रीनशॉट करके आपको दिखाया कि ये सभी क्वेश्चन से ही हमने इंपॉर्टेंट जो है, जो बार बार पूछे गए वही सब हम कराए हैं। तो मैं यही कहूँगा कि यदि आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिला हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आगे भी हम ऐसे ही कंटेंट आपके लिए प्रोवाइड कराते रहेंगे। और खासकर मेरा सपोर्ट भी हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। तो सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, चाहे आप पढ़ना चाहें तो फिजिक्स की, केमिस्ट्री का, Hindi का, English का, सभी का अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। केवल VVI जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वही हमने चैप्टर वाइज कराया हुआ है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए क्लिक कीजिए और वहाँ से जाकर अपनी पढ़ाई कीजिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।